दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Langston Hughes की एक पोएम Harlem. ये poem exam point of view से बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो पहले हम लोग इस पोएम के टाइटल का मतलब समझते हैं, ये Harlem क्या होता है। Harlem एक जगह का नाम है दोस्तों, जहां पर अमेरिका की ब्लैक कम्युनिटी रहा करती थी और माना जाता है कि Langston Hughes अमेरिका में रहने वाले ब्लैक लोगों की आवाज़ थी। अमेरिका में जो ब्लैक कलर के लोगों के साथ में रेशियल इनजस्टिस होता था, उनके कलर को लेकर के उनसे भेदभाव किया जाता था, उसके बारे में ये ज़्यादा लिखते थे। ये पोएम की पहली लाइन में बोलते हैं, what happens to a dream deferred. यहाँ पर एक सवाल पूछ रहे हैं कि एक सपना जो एक कम्युनिटी ने देखा है, वो ब्लैक कम्युनिटी की बात कर रहे हैं कि हम भी अमेरिकन ड्रीम का पार्ट बने। अमेरिकन ड्रीम के बारे में मैंने आपको कई बार बताया है क्या था अमेरिकन ड्रीम। अमेरिका एक प्रॉस्परस लैंड बने, सक्सेसफुल लोगों की भूमि। तो एक कम्युनिटी ऐसी भी है, ब्लैक कम्युनिटी, जो इसमें हिस्सा बनना चाहती है। उनके भी कुछ सपने हैं, लेकिन अगर ये सवाल पूछ रहे हैं कि लेकिन अगर जिस सपने को नकार दिया जाता है या डिले किया जाता है, बात बात में डिले किया जाता है, पोस्टपोन कर दिया जाता है। यहाँ पे ये जो डिफर्ड वर्ड है इसका मतलब होता है पोस्टपोन कर देना, आगे के लिए किसी चीज़ को छोड़ देना कि आएगा टाइम तो देखेंगे। क्या होता है फिर उस सपने का जिसको पोस्टपोन कर दिया जाता है। वो आगे पूछते हैं, क्या वो सपना धूप में सूख कर किशमिश की तरह हो जाता है? डज it dry up, क्या वो सूख जाता है लाइक अ रेजिन। रेजिन का मतलब होता है किशमिश की तरह इन द सन, सूरज में। जैसे अंगूर को रखोगे वो सूख कर किशमिश बन जाएगा, तो क्या सपना किसी किशमिश की तरह सूख जाता है धूप में रखने पर? ऐसा होता है क्या उसके साथ में? या फिर और फेस्टर लाइक अ सोर, या फिर किसी घाव की तरह सड़ जाता है सपना। क्या होता है उसका? जैसे किसी घाव में पस भर जाता है, वैसे ही क्या सपने के अंदर भी पस भर जाता है क्या? एंड then run, क्या वो हमसे दूर चला जाता है? या फिर वो बदबू मारता है किसी सड़े हुए मीट की तरह? Does it stink like a rotten meat, क्या किसी सड़े हुए मीट की तरह वो स्टिंक यानी बदबू मारता है क्या? या फिर और crust and sugar over like a syrupy sweet, या फिर किसी मीठे सिरप की तरह स्वादिष्ट हो जाता है। आगे वो बोलते हैं maybe it's just sags, शायद वो झुक जाता है लाइक अ हैवी लोड, किसी भारी सामान की लोड के तले कोई चीज झुक जाती है ना, वैसे झुक जाता है। और डज it explode, या फिर वो फट जाता है, क्योंकि उससे इतनी उम्मीदें जुड़ी होती है कि वो फट जाता है। क्या होता है एक सपने का? यहीं पर ये पोएम खत्म होती है दोस्तों। अब मुझे कमेंट में जाकर बताइए कि आप इस पोएम का क्या मतलब निकालेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही।